नमस्कार, मैं मेघा, शुभ रेसिपी में आप सभी का स्वागत है। आज हम lachha paratha बनाएंगे। बहुत ही टेस्टी और इतना स्वादिष्ट बनता है। और देखिए कितने लेयर्स आ गए, इतने लेयर्स वाला एकदम स्वादिष्ट है ऐसे ये lachha paratha और इतना सॉफ्ट है। आप इसे बनाकर 2-3 दिन के लिए ट्रैवल्स में जाना हो तो भी लेके जा सकते हो, उतना ही सॉफ्ट रहेगा और एकदम टेस्टी है ऐसे। और बनाने में भी एकदम आसान है, कुछ ही सामान में बन के रेडी हो जाता है और एकदम टेस्टी ऐसा ये lachha paratha कैसे बनाना है वो देखते हैं। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे बड़ी वाली डिश ली है, इसमें हम लोग लेंगे गेहूं का आटा। तो देखिए एकदम जो रोटी के लिए यूज़ करते हैं वही गेहूं का आटा हम लोग लेंगे। तो यहाँ पे मैं 1.5 कप गेहूं का आटा ले रही हूँ और इसमें हम लोग ऐड करेंगे आधा कप मैदा। 1.5 कप गेहूं के आटे में मैंने आधा कप मैदा मिक्स किए हैं। इसकी जगह आप चाहिए तो आधा मैदा आधा गेहूं का आटा भी यूज़ कर सकते हैं या सिर्फ गेहूं के आटे से ही भी बना सकते हैं। तो अभी इसके में स्वाद के अनुसार नमक और अजवाइन डालेंगे, थोड़ा सा हाथों में क्रश करके, थोड़ा सा हाथों में क्रश करके डालेंगे तो उसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। और 2 चम्मच हम लोग इसमें ऑयल ऐड करेंगे। इससे क्या होता है, जो paratha ना एकदम खस्ता बनता है, इसलिए हमें ये थोड़ा सा ऐसे गुनगुना ऑयल डालना है। और ऑयल और गेहूं के आटे को अच्छे से मिक्स करना है ताकि जो तेल है ना वो पूरा आटे में ऐसे लगे, इसलिए ऐसे ऐसे रगड़ रगड़ के हमें ये आटे में पूरा ऐसे तेल को मिक्स करना है। अभी देखिए थोड़ा अच्छे से तेल मिक्स हो गया है आटे में। तो हमें क्या करना है, थोड़ा थोड़ा सा पानी लेके इसका आटा गूंदना है। एकदम थोड़ा थोड़ा सा ही रूम टेम्परेचर वाला पानी नहीं लेना है, ना ही तो एकदम ठंडा ना ही गर्म, बस रूम टेम्परेचर वाला पानी लेके थोड़ा थोड़ा सा ऐड करते हुए देखिए मैंने एकदम ऐसे सॉफ्ट ऐसे आटा गूंना है। अभी इसमें थोड़ा सा ऑयल डालेंगे और इसे हमें 1 और 2 मिनट के लिए गूंद लेंगे ताकि जो ऑयल है अच्छे से पूरे आटे में लग जाए। एकदम अच्छा है, सॉफ्ट और टेस्टी ऐसे ये पराठे बनते हैं। मेरी दिखाई हुई रेसिपी अगर आपको अच्छे लगते हैं तो मेरे चैनल को लाइक्स, कमेंट्स और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। साथ ही में बेल आइकन पे भी प्रेस कीजिएगा ताकि मेरी जो नई रेसिपी की नोटिफिकेशन हो तुरंत आपके पास पहुंचे। अभी इस आटे को हमें आधे घंटे के लिए रेस्ट करने रखा था मैंने, आधा घंटा हो चुका है। देखिए आटा एकदम सॉफ्ट बना है। तो अभी इसके लिए मसाला बना लेते हैं। तो मसाला बनाने के लिए यहाँ पे मैंने कटोरी में 1 चम्मच लाल मिर्ची पाउडर ली है, थोड़ा सा हल्दी मिक्स करेंगे इसमें। अभी इसमें थोड़ा सा धनिया पाउडर, आधा चम्मच मैंने यहाँ पे धनिया पाउडर डाला है और आधा चम्मच आमचूर पाउडर डालेंगे, इससे बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है।
अमचूर पाउडर अगर ना हो तो आप इसकी जगह चाट मसाला भी डाल सकते हैं। आधा चम्मच गरम मसाला मैंने डाला है और थोड़ा सा ही नमक डालेंगे क्योंकि हमने आटे में भी नमक डाला है। और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। यह हो गया हमारा लच्छेदार पराठे का मसाला रेडी। तो इसे अभी हम लोग मिक्स करके अच्छे से साइड में रख देते हैं। तो मस्त ऐसे मसाला हमारा रेडी हो गया है। तो अभी हमें जो आटा गूंद के रखा था उसमें से एक थोड़ी सी लोई लेंगे। नॉर्मल जो हम रोटी बनाने के लिए लेते हैं उतनी ही उससे अच्छे से गोल करके इसे हमें बेलना है। तो यहाँ पे मैंने लिया है चकला और बेलन। अभी इसे हमें थोड़ा सा लोई को थोड़ा सा आटा लगाएंगे, बस हल्का हल्का सा सूखा आटा लगाना है। और इसकी एक पतली सी रोटी बेलनी है हमें। जितना पतला बेल सकते हैं उतना बेलिए। जो नॉर्मली रोटी बनती है हमारे घर में उतनी बेलेंगे तो भी बस हो गया, उतनी ही हमें बेलनी है। और इजीली हमारे ये जो है ना पराठे बन के रेडी हो जाते हैं। कहीं ट्रैवलिंग में जाना हो तो ये आप paratha बना के लेके जा सकते हैं, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। 2-3 दिन अच्छे से आराम से चलेगा ये paratha बाहर। अभी देखिए मैंने इतनी पतली रोटी बेली है। अभी इसे हमें क्या करना है, ऊपर से हमें थोड़ा सा घी लगाएंगे। पूरे जो रोटी में अच्छे से घी स्प्रेड करना है। यहाँ पे आप हाथ से या ब्रश से भी लगा सकते हैं। हाथ से इजीली अच्छे से स्प्रेड करने जमता है, इसलिए मैं हाथ से लगा रही हूँ। और इसके ऊपर हम लोग ये मसाला बना के रखा था वो डालेंगे आधा चम्मच। और थोड़ी सी ना कसी हुई लहसुन है मैंने जिसे कद्दूकस करके लिया है वो डालेंगे। और थोड़ा सा ऑयल डाला है मैंने और इसे अच्छे से पूरे रोटी में लगा लेंगे। इसे फ्लेवर बहुत ही बढ़िया आता है। आप थोड़ा सा लहसुन को ना ऐसे कद्दूकस करके ज़रूर डाल के देखिए। अभी यहाँ पे मैंने जो ब्लैक वाला काला तिल लिया है, काला तिल, आप इसके जगह वाइट वाला तिल भी ले सकते हैं। और थोड़ा सा हरा धनिया ऊपर से डालेंगे। और इसे ना अभी हमें इसे फोल्ड करना है, तो वो कैसे जो लेयर्स आनी चाहिए इसके लिए हमें क्या करना है, देखिए थोड़ा सा ऐसे पार्ट्स लेना है, इसे थोड़ा सा हल्का दबा दबा के हमें ज्वाइन करना है। फिर उतना ही पार्ट्स पीछे से उठाना है इस तरह से और इसे फोल्ड करना है। देखिए इस तरह से एकदम इजीली बन के रेडी हो जाता है ये। इसी तरह से हमें देखिए एक के ऊपर एक ऐसे लेयर्स आने के लिए ऐसे फोल्ड करते जाना है।
इस तरह से एकदम इजीली होता है ये बनाने में, एकदम ही आसान है। लेयर इससे ना बहुत अच्छे लेयर्स आते हैं। लच्छा जो आता है ना पराठे पे, उस इसी तरह से बनता है। तो देखिए एकदम इजीली ऐसे एक के ऊपर एक हमें ऐसे फोल्ड करते जाना है। जैसे बचपन में हम लोग वो फ़ैन बनाते ना, तो उसी तरह से हमें इसका ये लेयर्स लेने हैं। और अब इसे ज्वाइंट करना है तो किससे करेंगे, ये जो नीचे वाला भाग है उसे नीचे रखेंगे और ये देखिए, और यहाँ से साइड से हमें क्या करना है, इसके बीच में एक उंगली रखनी है और इसे ऐसे राउंड करना है। और फिर ये बाकी वाला पार्ट से उसे ऐसे गोल गोल घुमाते हुए राउंड करना है और ये बाकी जो लास्ट वाला पोर्शन है उसे अंदर ऐसे दबाएंगे, यानी यह हमारा जो paratha है अच्छे से जॉइंट हो गया है। अब इसे बेलने के लिए ऊपर से थोड़ा सा सूखा आटा लगाएंगे, दोनों तरफ से सूखा आटा लगा लेंगे और हल्के हाथ से हमें इसे बेलना है ताकि जो लेयर्स है ना वो निकले नहीं। तो एकदम धीरे धीरे से देखिए हमें इसे बेलना है, आसानी से एकदम धीरे धीरे आपको बेलना है, बिल्कुल भी घाई नहीं करनी है, नहीं तो हमारे जो लेयर्स है ना वो निकल जाएंगे। तो ऐसे थोड़ा सा अल्टी पलटी करके हमें इसे बेलना है। अभी आपको दिख रहे होंगे लेयर्स कैसे आ रहे हैं। इससे ही हम लोग जब इसे सेकेंगे ना तो वैसे ही उसके लेयर्स एकदम खिल जाएंगे। तो इसके लिए ज़्यादा पतला नहीं बेलना है, बस इतना ही हमें बेलना है ताकि जो लेयर्स है ना वो निकले नहीं। इस तरह से मैंने सब रोटी बना पराठे हम बेलने हैं इस तरह से एकदम आसानी से। फिर गैस पे मैंने एक तवा चढ़ा रखा है, इसे अच्छे से गर्म होने के बाद थोड़ा सा ऑयल डाला है ताकि हमारा जो paratha है वो चिपके नहीं। उसके ऊपर तवे के ऊपर हमें डालना है paratha. तो लेयर्स वाले जो भाग है उसे मैंने ऊपर रखा है और साइड से और ऊपर से हम लोग थोड़ा सा घी छोड़ेंगे। घी से ये paratha जो है ना बहुत ही टेस्टी बनता है और एकदम खस्ता भी बनता है। अब एक साइड से अच्छे से सीखने के बाद हमें इसे दूसरी तरफ से सीखना है। तो इस तरह से देखिए दूसरी तरफ से भी मैंने इसे पलटी करके रखा है और ऊपर से भी इसे हमें घी डालना है। घी से जो है ना paratha का टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है। अभी दोनों तरफ से paratha हमारा जो है ना अच्छे से सीख गया है। देखते हैं, देखिए लेयर कितने अच्छे से खुल के आए हैं। इसी तरह से हमें ये अच्छे से lachha paratha बनाना है, एकदम टेस्टी। और ये टिफ़िन के लिए भी आप बना के दे सकते हैं, बच्चों को भी बहुत ही पसंद आएगा, एकदम टेस्टी ऐसे ये हमारा lachha paratha बना है। आप ज़रूर बनाइए और मुझे कमेंट्स में बताना मत भूलिएगा कि ये paratha आपको कैसे लगा। झटपट होने वाला ये टेस्टी ऐसा lachha paratha और इतना सॉफ्ट बनता है।
मैं आपको दूसरा भी paratha बना के दिखाती हूँ। लेयर्स देखिए कितने अच्छा है, दोनों तरफ से अच्छे सिकते हुए हमें घी डालना है। घी से जो है हमारा paratha बहुत ही टेस्टी तो बनता ही है, ज़्यादा उसकी शेल लाइफ भी बढ़ती है और जो लेयर्स वगैरह है ना एकदम अच्छे से खुल के आता है और एक paratha एकदम खस्ता बनता है। देखिए कितने अच्छे से लेयर अभी छूटने लगेंगे, एकदम टेस्टी है। तो ये हमारा paratha देखिए तैयार हो गया है। तो आप ज़रूर बनाइए और मुझे कमेंट्स में बताना मत भूलिएगा। देखिए लेयर्स आपको दिख रहे होंगे, एकदम खिले खिले लेयर्स हमारे बने हैं। इसी तरह से सब पराठे मैं बना लेती हूँ। यह हमारे पराठे lachha paratha बन के रेडी हो गया है। एकदम आसानी से बनाने का तरीका मैंने आपको बताया है। इससे पहले भी मेरे चैनल पर आलू पराठा कैसे बनाना है ढाबा स्टाइल, उसकी भी रेसिपी है, तो उसकी भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप वहाँ पे जाके बना सकते हैं। तो देखिए कितना सॉफ्ट यह lachha paratha बनाया है, ज़रूर बनाइए और मुझे कमेंट्स में बताइए paratha आपको कैसे लगा। और ये paratha बना के फैमिली के साथ एंजॉय कीजिएगा। धन्यवाद।